नमस्कार, आप देख रहे हैं punjab kesari tv, मैं हूं आपके साथ रिद्धि गौतम। हमारे खास प्रोग्राम Chunavi Charcha में आज हम बात करेंगे राजस्थान के चुनाव की। राजस्थान में चुनावी सरगर्मियां तेज हो गई है। इसी क्रम में कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता Sachin Pilot ने टोंक से आज अपना नामांकन दाखिल किया। नामांकन दाखिल करने से पहले उन्होंने शक्ति प्रदर्शन किया और बाकायदा एक बड़ी रैली की। इस रैली में जो है हजारों की संख्या में लोगों का जनसैलाब उमड़ा और वो तस्वीरें भी दिखा रहे हैं कि किस तरीके से जब Sachin Pilot ने नामांकन दाखिल करने से पहले जब रैली का आयोजन किया, उसमें कैसे हजारों की संख्या में लोगों का जनसैलाब उमड़ा। और इस समय भेद है ना कोई गुट है, अभी हमारा फोकस है कि कैसे राजस्थान का चुनाव फतेह करना है, कैसे राजस्थान का किला फतेह करना है। और उनसे जब दूसरा सवाल पूछा गया कि अगर राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनती है तो सीएम कौन बनेगा, तो इस पर उन्होंने दो टूक शब्दों में जवाब दिया और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ये पार्टी हाईकमान तय करेगा कि आखिरकार अगर राजस्थान में कांग्रेस जीतती है तो नेतृत्व किसको मिलेगा। फिलहाल वो तस्वीरें भी अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं और रैली को संबोधित करते हुए Sachin Pilot ने क्या कुछ कहा है, सीधे सुनवाते हैं आपको, सुनिए।
माहौल है कांग्रेस के पक्ष में है, <clears throat> ना सिर्फ मेरे क्षेत्र में लेकिन प्रदेश भर में। बीजेपी के कार्यप्रणाली लोग देख चुके हैं, केंद्र सरकार की परफॉर्मेंस देख चुके हैं, भाजपा राजस्थान में विपक्ष में क्या किया क्या नहीं किया वो भी देख चुके हैं। जो बिखराव है और जो एक सत्ता में आने की जो वो ललायत है वो जनता देख रही है। तो मुझे लगता है कि अच्छे बहुमत के साथ सरकार कांग्रेस पार्टी की बनेगी राजस्थान में।
पायलट साहब।
कह सकते हैं उस समय की जो राजनीति थी, जो पॉलिटिक्स थी, वो काफ़ी अलग थी। हम देख रहे थे लगातार कि पायलट को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए, तो लगातार जो उनके पायलट खेमे के जो विधायक थे वो भी मांग कर रहे थे कि पायलट को मुख्यमंत्री बनाना ही चाहिए, लेकिन डिप्टी सीएम बने, फिर उसके बाद किस तरीके से इस्तीफा दिया और किस तरीके की वहां पर राजनीति काफ़ी तेज हो गई, उन सब के बाद हम देखते आ रहे हैं पाँच साल का कार्यकाल खत्म हो गया है, लगभग खत्म होने की कगार पर है।
जी। जी। जी।
अशोक गहलोत और पायलट के बीच कितनी खींचतान रही इन पाँच साल के भीतर, ये हमने देखा है कि चुनावी अभी हालांकि इस समय तो नहीं है खींचतान, जिस तरीके से आपस में कांग्रेस आला कमान ने एक समन्वय स्थापित करने की कोशिश की, चाहे वो कांग्रेस नेता राहुल गांधी की तरफ से किया गया हो या फिर दूसरे।
बिल्कुल। जी। जी। देखिए, अगर समन्वय की बात करते हैं तो भले ही Sachin Pilot के द्वारा ये कह दिया गया है कि हमारे बीच ना कोई मतभेद है, ना मनभेद है, ना कोई गुट है, लेकिन उनकी तरफ से जो बयान दिया गया है उस बयान से ये अभी भी साफ होता है कि दोनों नेताओं के बीच मनभेद तो जरूर है, मतभेद तो जरूर है, क्योंकि जब उनसे पूछा गया कि अगर इस बार जो है राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनती है तो क्या आप सीएम बनेंगे, तो इस पर उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ये जो है पार्टी हाईकमान तय करेगा, जो विधायक दल के नेता चुनकर आएंगे वो तय करेंगे कि राजस्थान का नेतृत्व कौन करेगा।
देखिए, बिल्कुल जाहिर सी बात है, किसी भी पार्टी के आप नेता से पूछेंगे, उससे पूछेंगे कि आप मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं, वो डायरेक्टली तो नहीं कहेगा कि हम मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं।
जी।
अभी आप हमसे कह दीजिए कि आप संस्थान में एडिटर बनने के दावेदार हैं, तो हम डायरेक्टली तो नहीं कहेंगे नहीं हम एडिटर नहीं बनना है, लेकिन अनऑफिशियली सब चाहते हैं कि हमारा प्रमोशन हो, हम आगे बढ़े, हम तरक्की करें।
जी। जी।
और शायद यही वजह है, आप किसी भी नेता से, ये कांग्रेस की नहीं, आप बीजेपी के किसी नेता से पूछ लीजिए, उससे कहिए कि क्या आप मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं, वो कह देगा आला हाईकमान तय करेगा। वही चीज यहाँ पर है कांग्रेस पार्टी में। जब Sachin Pilot अभी नामांकन दाखिल करने पहुंचे थे, जब उनसे सवाल किया मीडिया के साथियों ने, आ, क्या अगर सत्ता में कांग्रेस आती है तो क्या आप मुख्यमंत्री पद के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं, दावेदार हैं, तो उन्होंने स्पष्ट कह दिया, दो टूक कह दिया।
जी।
लेकिन जो उन्होंने बात कही उस बात में कई चीजें थी। आप दो तरीके के संदेश निकल रहे हैं।
जी।
पहला संदेश तो ये, वो ऑब्वियसली उन्हें बोलना चाहिए, वो उन्होंने कहा, लेकिन एक चीज उन्होंने कही, देखिए ये आला हाईकमान तय करेगा और विधायक दल का जो नेता चुना जाएगा, विधायक जिसको चुनेंगे वही मुख्यमंत्री बनेगा।
जी।
तो फिर जाहिर सी बात है अगर विधायक पायलट को चुनते हैं तो पायलट मुख्यमंत्री बनेंगे अगर सत्ता में कांग्रेस आती है तो।
जी।
लेकिन अभी वहां पर देखिए, ये तो पायलट की कहानी होगी, पायलट ने किस तरीके से वहां पर एक जनसंपर्क जनसंपर्क साधने की कोशिश की और आज एक बड़ा मैसेज देने की कोशिश की राजस्थान की 200 विधानसभा सीटों पर बाकायदा। भले उन्होंने टोंक से अपना पर्चा दाखिल किया हो, लेकिन टोंक से पर्चा जरूर दाखिल किया, लेकिन इस रैली ने मैसेज दे दिया है 200 विधानसभा सीटों पर कि पायलट का नेतृत्व, पायलट का जो आ, कह सकते हैं जो शक्ति प्रदर्शन है वो कितना मजबूत है, कितना उनका बड़ा स्तंभ है। इसको गहलोत भी देख रहे होंगे किस तरीके से, हालांकि उन्होंने अभी नामांकन नहीं दाखिल किया है,
जी। बिल्कुल। गहलोत भी देख रहे होंगे और पार्टी हाईकमान भी देख रहा होगा बिल्कुल बिल्कुल।
और अपोजिशन पार्टी भी देख रही होगी। अभी बीजेपी वहां पर अपोजिशन पार्टी में है और बड़े बड़े दिग्गज उनके देख रहे होंगे जिस तरीके से वहां से केंद्रीय मंत्री आते हैं, चाहे वो अर्जुन राम मेघवाल हो या फिर दूसरे केंद्रीय मंत्री हों, तो तमाम कई सांसदों को इस बार बीजेपी ने लड़ा दिया। सबकी नजरें बनी हुई हैं पायलट पर। पायलट एक बड़ा वो स्तंभ है राजस्थान में कांग्रेस के लिए, जो कह सकते हैं कि जरा सा भी तिरछे हुए तो फिर पार्टी कह सकते हैं गर्त में जा सकती है राजस्थान में।
जी। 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 जी।
और हमने देखा है 2018 के चुनाव में जिस तरीके से वहां पर बहुमत के लिए 100 सीटें जरूरत होती हैं, 100 200 विधानसभा सीटों वाली है, हालांकि 199 पर चुनाव होता है, लेकिन उनको 99 सीटें कांग्रेस को जिस तरीके से 2018 में मिली थी, तो फिर एक सीट का मामला फंस गया था।
जी। जी।
खैर निर्दलियों का साथ लेकर सरकार बनाई थी और गहलोत मुख्यमंत्री बने थे। लेकिन इस बार कांग्रेस पार्टी कुछ भी ऐसा करना नहीं चाहती, उसके पीछे की बड़ी वजह है।
जी।
पहली बड़ी वजह यह है कि कांग्रेस पार्टी नहीं चाहती है कि अगर हम सत्ता में राजस्थान में आ जाते हैं तो वापस वही चीज हो जो 2018 में हो हुई थी। वो नहीं कांग्रेस चाहती है किसी भी सूरत में इस बार देखने को मिले।
जी। जी।
उसके पीछे की बड़ी वजह यह है, अगर 2023 में वही देखने को मिलता है, मान लो अगर कांग्रेस सत्ता में आ गई, 2023 में भी 18 वाली सूरत देखने को मिली, तो 24 में सबसे बड़ा घाटा उनको हो सकता है।
जी।
24 से पहले पार्टी बिखर सकती है राजस्थान में।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो कुल मिलाकर ये चीज भी ध्यान रखनी पड़ेगी।
ये आप तो बड़ी बात कह रहे हैं कि 24 अगर जो 2023 की बात की जाए तो 2023 में अगर पायलट को सीएम नहीं बनाया जाता है तो पार्टी बिखर सकती है 2024 में और इसका नुकसान जो है कांग्रेस पार्टी को उठाना भी पड़ सकता है। लेकिन अब बात की जाए, देखिए अशोक गहलोत पहले ही कह चुके हैं कि हम सीएम पद से इस्तीफा देना चाहते हैं, एक बार नहीं वो कई बार कह चुके हैं, लेकिन ये पद ऐसा है कि वो हमें छोड़ना नहीं चाहता है। दूसरी तरफ Sachin Pilot ने आज क्या कुछ कहा वो भी हमने अपने दर्शकों को सुनवाया। लेकिन फिलहाल बात की जाए रानू अशोक गहलोत की, तो अशोक गहलोत जो है वो कब अपना नामांकन पत्र दाखिल करेंगे, इस प्रकार की जानकारी अपडेट्स आपके पास?
देखिए, अभी अशोक गहलोत की कोई जानकारी नहीं है और सबसे बड़ी जो जानकारी मैं अपने दर्शकों को बता दूं वो ये है कि जो Sachin Pilot राजस्थान की सियासत में कह सकते हैं कि अभी तक जो पहले ऐसे सबसे बड़े नेता हैं जिन्होंने आप अभी पर्चा अपना दाखिल किया है, अभी तक किसी भी बड़े नेता ने पर्चा दाखिल नहीं किया।
जी।
हालांकि सोमवार को कल आठ प्रत्याशियों ने पर्चा दाखिल किया था, जिनमें आठ सीटों पर नौ कैंडिडेटों ने कुल पर्चा दाखिल किया है।
जी।
तो कुल मिलाकर अब देखना ये होगा कि अब अगला नंबर क्या गहलोत पर्चा कब दाखिल करेंगे या फिर अपोजिशन पार्टी जो है भारतीय जनता पार्टी उनकी तरफ से वसुंधरा राजे पर्चा कब दाखिल करेंगे, या जो राजसमंद से सांसद हैं दिया कुमारी जो जयपुर राजघराने से आती हैं वो कब पर्चा दाखिल करेंगे, ये भी देखने वाली बात होगी।
जी। जी।
लेकिन इन सबके इतर आप पायलट को देखिए, पायलट किस तरीके से इस वक्त नजर आ रहे हैं राजस्थान की सियासत में, राजस्थान के इस रणभूमि में, चुनावी रण में, और किस तरीके से वहां पर दो ही पार्टियां हैं। सबसे बड़ी दिलचस्प बात यह है, जैसे आप किसी दूसरे स्टेट में चले जाइए, उत्तर प्रदेश या बिहार या किसी अदर स्टेट में, वहां पर संभावित दल होते हैं, तीसरा चौथा दल होता है।
जी। जी।
यहाँ पर कोई ऐसा दल नहीं है जो कह सकते हैं कि कोई एक तरीके से सीधा सीधा टक्कर दे सके। सीधी सीधी टक्कर बीजेपी वर्सेस कांग्रेस के बीच है।
जी।
हालांकि वहां पर हनुमान बेनीवाल की जो पार्टी है आरएलपी, वो एक तीसरी पार्टी बनकर उभर रही है।
जी।
उभर क्यों रही है हम ये भी बता देते हैं।
जी।
दरअसल 2018 के चुनाव में जब हनुमान बेनीवाल ने चुनाव लड़ा और आरएलपी अपनी पार्टी की स्थापना की थी, उस वक्त उनकी पार्टी नई नई थी, वो पहली बार चुनावी मैदान में उतरे थे। उनके लिए राजस्थान की रणभूमि में, चुनावी रण में सब कुछ नया था।
जी।
लेकिन अब उनकी पार्टी को बने पांच साल हो गए हैं और उस बार उन्होंने तीन विधानसभा की सीटें भी जीती थी। तो इस बार उन्होंने कहा ना तो किसी से गठबंधन होगा और ना ही किसी के आ, समर्थन में या हिस्सेदारी में वो चुनाव लड़ेंगे।
जी। जी।
200 सीटों पर वो चुनाव लड़ेंगे। तो कुल मिलाकर कह सकते हैं तीसरी पार्टी आ, का लोकल मोर्चा के तौर पर हनुमान बेनीवाल की पार्टी वहां पर एक नेतृत्व जमाना चाहती है, दिखाना चाहती है।
जी।
और कह सकते हैं इस बार किंग मेकर की भी भूमिका में हनुमान बेनीवाल नजर आ सकते हैं। क्यों आ सकते हैं, आप इसको ऐसे समझिए।
जी।
2018 में हमने देखा कांग्रेस को बहुमत नहीं मिला, निन्यानवे सीटों पर कांग्रेस पार्टी जो है सीटें हासिल करके सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी। और हमने देख ये भी देखा 2018 में अगर वोट प्रतिशत की बात करें तो कांग्रेस को उनतालीस दशमलव तीन और बीजेपी को अड़तीस दशमलव आठ और बसपा को चार, आरएलपी जो हनुमान बेनीवाल के उनको टू पॉइंट फोर और जो अन्य निर्दलीय लोग हैं उनके में चौदह परसेंट वोट फीसद मिला था।
जी। जी।
तो बीजेपी कांग्रेस में वोट फीसदी का ज्यादा फर्क नहीं था।
जी।
आप देखिए पॉइंट फाइव फीसदी का सिर्फ फर्क था, लेकिन बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी बीजेपी। कांग्रेस क्यों उभरी थी? क्योंकि कांग्रेस को निन्यानवे सीटें मिली थी 200 सीटों में और बीजेपी को तिहत्तर सीटें हासिल हुई थी, लेकिन बहुमत से तब भी दूर थी कांग्रेस पार्टी, एक सीट चाहिए थी।
जी। जी।
हालांकि एक सीट निर्दलियों का सहारा लिया और सरकार बनाई।
जी।
लेकिन अगर इस बार ऐसा होता है, मान लिया बीजेपी सत्ता में आती है और बहुमत नहीं मिलता है, या कांग्रेस सत्ता में आती है उनको बहुमत नहीं मिलता है, तो फिर इस बार आरएलपी जो हनुमान बेनीवाल की पार्टी है वो किंग मेकर की भूमिका निभा सकती है, किंग मेकर की भूमिका में नजर आ सकती है।
जी। जी। लेकिन यहाँ पर जी, लेकिन यहाँ पर ये भी एक सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है, चाहे बीजेपी जीते या फिर कांग्रेस जीते, दोनों ही पार्टी के लिए इस बार जो है बड़ी चुनौती होने वाली है। क्योंकि बात की जाए तो सीएम फेस के लिए अगर आप बीजेपी देखिए, बीजेपी जीती है तो वहां पर वसुंधरा राजे सीएम बनती है या फिर दिया कुमारी सीएम बनती है, बीजेपी के लिए ये चुनौती होगी। कांग्रेस पार्टी की सरकार बनती है तो अशोक गहलोत सीएम बनते हैं या फिर Sachin Pilot सीएम बनते हैं, ये चुनौती होगी। क्योंकि बात की जाए तो यहाँ पर चाहे वसुंधरा राजे की बात की जाए, दिया कुमारी की बात की जाए, एक तरफ जो है अब बीजेपी कहीं ना कहीं जो है वसुंधरा राजे को साइडलाइन कर रही है, दिया कुमारी पर उनका ज्यादा फोकस है। और इधर कांग्रेस पार्टी का हम जिक्र करते हैं तो अशोक गहलोत पहले ही कह चुके हैं कि हम सीएम नहीं बनना चाहते, लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कह दिया कि हमारे अंदर कुछ क्वालिटी होगी तभी तो गांधी परिवार हमारे ऊपर विश्वास करता है।
देखिए बिल्कुल, जहां तक मुख्यमंत्री बनने की बात है, मैं फिर कह रहा हूं मुख्यमंत्री के लिए तो सबसे बड़ी होड़ है, लड़ाई है।
जी।
आ, ये दर्शक देख रहे होंगे जिस तरीके की तस्वीरें इस वक्त राजस्थान से जो निकल कर आई, Sachin Pilot के नामांकन प्रक्रिया के पहले की तस्वीरें, ये भी तो मुख्यमंत्री के लिए तो पूरी होड़ है, किस तरीके से एक शक्ति प्रदर्शन किया जा रहा है।
बिल्कुल।
भले विपक्षी खेमे को दिखाया गया हो कि पायलट कितने मजबूत हैं, लेकिन पायलट ये भी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं इस रैली से कि पायलट कांग्रेस में कितने मजबूत हैं 2023 के लिए।
जी।
तो कहीं ना कहीं ये भी मुख्यमंत्री पद की होड़ है। लेकिन इधर गहलोत और कह सकते हैं पायलट के बीच तो है ही मामला, लेकिन इधर बीजेपी के बीच भी है।
बिल्कुल।
क्यों 2018 की बात करें, इससे पहले के विधानसभा चुनाव की, उसमें हमने देखा है राजस्थान में बीजेपी के लिए वसुंधरा सीएम फेस थी, राजस्थान में कांग्रेस की तरफ से अशोक गहलोत सीएम फेस थे।
जी। जी।
लेकिन इस बार दोनों पार्टियों में दो ही पार्टी हैं, आमने सामने की टक्कर है, दोनों पार्टियों में सीएम फेस के लिए कोई नहीं है। राजस्थान में गहलोत अभी मुख्यमंत्री जरूर हैं, लेकिन सीएम पद के लिए, सीएम फेस के लिए कांग्रेस ने उनको प्रोजेक्ट नहीं किया है।
जी। जी।
केवल आला कमान के नेतृत्व पर चुनाव लड़ा जा रहा है और सरकार ने क्या काम काज किए हैं उनके नेतृत्व में सवाल चुनाव वहां पर लड़ा जा रहा है।
जी। जी।
गहलोत जनता के बीच में जा रहे हैं और गहलोत के जो विधायक हैं वो जनता के बीच में जा रहे हैं।
जी।
लेकिन कांग्रेस बीजेपी की बात कर लेते हैं, बीजेपी में भी चेहरे को लेकर लगातार सवाल उठ रहे थे, कयास लग रहे थे। हमें याद होगा जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जयपुर में एक रैली को संबोधित कर रहे थे और उन्होंने रैली से ही बता दिया, स्पष्ट कर दिया कि देखिए हमारा चुनाव निशान है या हमारा जो वोट मांगने का एक ही चीज है वो है कमल निशान।
जी। जी।
कमल निशान के दम पर ही हम वोट मांगे और कमल निशान ही जनता को याद रखना है। तो प्रधानमंत्री ने वहां से क्लियर कर दिया था।
जी।
हालांकि इस साल पांच राज्यों में विधानसभा का चुनाव होना है, पांचों राज्यों के लिए बीजेपी ने क्लियर कर दिया था कि हमारा जो सीएम फेस है वो कमल निशान है, तो आप कमल निशान पे वोट करिए।
जी।
यानी वसुंधरा राजे को सीएम प्रोजेक्ट के तौर पर, सीएम फेस के तौर पर प्रोजेक्ट नहीं किया गया। लेकिन सीएम, अगले सीएम की दावेदारी के लिए जरूर अभी से सवाल उठने लगे हैं और कयास लगने लगे हैं। वो क्यों लगने लगे हैं?
जी।
परंपरा राजस्थान में रहती है, हम देखते आ रहे हैं बीते 40-45 साल से कि हर पाँच साल पर वहां सरकार बदल जाती है और जो सत्तारूढ़ होती है वो विपक्ष में आ जाती है और जो विपक्ष है वो सत्ता में आ जाती है।
जी। जी।
तो अभी विपक्ष में बीजेपी है और सत्ता में अगर 2023 में जब 3 दिसंबर को इसी साल परिणाम आएंगे राजस्थान चुनाव के, अगर वहां पर बीजेपी सत्ता में आ जाती है और उसके बाद सबसे बड़ी जो चुनौती होगी वो सीएम बनाने को लेकर, क्योंकि सीएम फेस इस बार उन्होंने लॉन्च नहीं किया है।
जी। बिल्कुल।
दूसरा जो, जो वसुंधरा राजे हैं उनके मुकाबले दिया कुमारी जो राजसमंद से अभी बीजेपी के सांसद हैं उनको विधायकी का चुनाव लड़ा दिया है और वो भी जयपुर राजघराने से आती हैं।
जी। जी।
तो राजघराना वर्सेज राजघराना, यानी बीजेपी इस बार कुछ नया एक तरीके से प्रयोग कर रही है और नए तरीके से प्रोजेक्ट को लॉन्च कर रही है।
जी।
लेकिन देखते हैं 3 दिसंबर को परिणाम क्या कुछ आते हैं और जनता किसको अपना आशीर्वाद देती है और क्या कुछ तस्वीरें निकलकर राजस्थान में 3 दिसंबर को आती हैं, वो भी देखने वाली बात होगी।
बिल्कुल।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।